हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं BA second year semester fourth HCP यानी पंजाब हिस्ट्री ऑफ कल्चर। आज जो हम महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करेंगे वो होगा मुख्य ऐतिहासिक स्थान, जो कि बहुत ही आसान शब्दों में और बहुत ही सुलभ होगा। और ये सारे जो होंगे काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे, जिसमें हम लोहगढ़, सरहिंद, अमृतसर, गुजरांवाला, बहुत से जो है ऐतिहासिक स्थल का जो है बारे में जानेंगे, जो हर जगह महत्वपूर्णता रखेगा। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ पर कौन मुख्य ऐतिहासिक स्थान आया है। अंबाला। अंबाला काफ़ी महत्वपूर्ण है शहर, जो कि मैप वर्क के अंतर्गत आया है। लेकिन इसको करने से पहले आपको एक बात पता होना चाहिए कि जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि शेयर ही दूसरे बच्चों का केयर है और जो बच्चे मेरे साथ जुड़े हैं उनके लिए महत्वपूर्ण रहता है। क्योंकि कहते हैं ना कि एक हाथ ताली नहीं बजता, अगर आप मेरे लिए कीजिएगा तो आपके लिए भी Tripan study centre बहुत कुछ करेगा। ठीक है, अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो झट से जो है रेड बटन दबा दीजिए, इससे आप मेरे साथ जुड़ जाइएगा। और आप जुड़ने का भी बहुत फ़ायदा है, क्योंकि कहते हैं Tripan study centre जो है सिक्स से लेकर एम ए तक के बच्चों के लिए अग्रसर है और यह समय समय पर वीडियो बनता ही रहता है, डालते ही रहते जो आपके ही सिलेबस के अंतर्गत होता है, तो इसलिए महत्वपूर्ण है। सोचिए नहीं, सब्सक्राइब कीजिए जो ज़रूरी है। अगर हम बात यहाँ करें अंबाला की, तो अंबाला देखा जाए काफ़ी महत्वपूर्ण ऐतिहासिक शहर के अंतर्गत आता है और अंबाला क्षेत्र को जो है जंक्शन भी कहा जाता है, यानी छावनी भी कहते हैं, क्योंकि ये कई क्षेत्रों का स्थान है। तो इसका इतिहास भी जानना काफ़ी दिलचस्प रहेगा। ऐतिहासिक सूत्रों के अनुसार देखा जाए अंबाला की स्थापना अब राजपूत ने चौदहवीं सदी में की थी। देखिए, अब ने किया था, अम्ब ने, इसलिए इसका नाम अंबाला रखा गया। और कब किया? चौदहवीं शताब्दी में। किसने किया? एक अम्ब राजपूत ने। और यह पांडवों व उनके उत्तराधिकारियों के साम्राज्य का हिस्सा भी रहा। पांडवे, पांडवे तो पता ही कौन थे, महाभारत तो जानते ही हो, वह उनके उत्तराधिकारी साम्राज्य का एक हिस्सा था। महारैली स्तंभ शिलालेख वह यहाँ पाए जो है पाए सिक्कों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि यह समुद्रगुप्त के अधीन भी रहा, क्योंकि समुद्रगुप्त के बहुत से सिक्के जो हैं हमें अंबाला से प्राप्त हुआ। तो इसका अर्थ आप ये लगा सकते हो कि यहाँ पर ये जो है समुद्रगुप्त के अधीन भी अंबाला रहा होगा। यहाँ पर देखा जाए तो मुस्लिमों के आगमन के बाद यह कुतुबुद्दीन ऐबक के अधीन रहा। जब मुसलमान यहाँ पर भारत में आए तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो था उसके अधीन अंबाला क्षेत्र चला गया। यहाँ तैमूर लिंग का भी आक्रमण हुआ। तैमूर भी जो है अंबाले पर आक्रमण करने से पीछे नहीं रहा। तैमूर ने भी जो है अंबाले पर आक्रमण किया। 1708 से लेकर 1710 में बंदा बहादुर ने अंबाला पर आक्रमण किया, पर 1710 के सतोहरा की लड़ाई में उसकी पराजय के बाद इस पर पुण्य मुगलों का अधिकार हो गया। यानी देखा जाए तो बंदा बहादुर भी जो है अंबाला पर आक्रमण किए, लेकिन वो सफल नहीं रहे और पराजय का जो है सामना करना पड़ा, जिसके कारण जो है ये दोबारा फिर से जो है अंबाला क्षेत्र जो है मुगलों के अधीन हो गए। तो ये महत्वपूर्ण बात यहाँ आता है। देखा जाए तो आठवीं सदी के उदय पर इसका प्रशासन महाराजा रणजीत सिंह के हाथों में आ गया। जब मुगल साम्राज्य खत्म हुआ तो ये फिर से महाराजा रणजीत सिंह के अधीन हो गया। देखिए, हमने जितना भी अगर पढ़ा है, जितने भी हमने राज्य के बारे में समझा है, ऐतिहासिक स्थल के बारे में जाना है, इसका कहीं ना कहीं स्रोत आप समझ गए होंगे कि पहले जो है गुलाम वंश ने शासन किया, गुलाम वंश से आगे बढ़ा तो कुछ शासकों ने किया, उसके बाद जो है मुगलों का शासनकाल आया, मुगलों के बाद अंग्रेजों ने अधिकार किया और अंग्रेजों के बाद देखा जाए तो राजा रणजीत सिंह के अधीन रहा। तो ये सारी बातें एक निचोड़ है जो आप कहीं भी लिख सकते हो, और ऐसा ही हुआ सभी के साथ। क्योंकि मुझे आपको आगे बढ़ाना है, इसलिए मैं आपको मेन बातें जो है बताने से पीछे नहीं हटता हूँ। तभी मैं कहता हूँ ना, हर एक वीडियो देखिए, हर वीडियो में आपको कुछ ना कुछ महत्वपूर्ण बातें जरूर मिलेगी। लेकिन बच्चे क्या करते हैं, एक दो वीडियो देख लेते हैं और गिव अप कर देते हैं। चलिए, ये तो आपकी अपनी विचारधारा है, मैं इसमें कुछ कह नहीं सकता। अठारहवीं सदी के उदय का इसका जो है प्रशासन महाराजा रणजीत सिंह के हाथों में आ गया और अपने साम्राज्य को बढ़ाने की मंशा से सरदार गुरु जो है गुरबख्श सिंह की विधवा रानी दया कौर ने इसे हथिया भी लिया था। अंबाला को देखा जाए तो गुरबख्श सिंह की विधवा रानी ने इसको, दया कौर ने अपने हाथों में संभाल लिया था। फिर अंग्रेजों ने यमुना के आगे अपना प्रभाव बढ़ाने के लिए अंबाला पर जो है आक्रमण किए बिना न रह सका और देखा जाए तो यहाँ सरदारों के अपनी सुरक्षा के अधीन ले लिया। अंग्रेज सभी राज्यों के मामलों के नियंत्रण अंबाला स्थित एजेंसियों में ही करते थे, यानी अंबाला में ही सारे एजेंसी की गतिविधियां जो थी वहीं पर केंद्रित होती थी। प्रसिद्ध इतिहासकार डॉक्टर के सी यादव के अनुसार अंबाला ने अंग्रेज विरोधी लहर का भी अगुवाई की, यानी जो अंग्रेजों के खिलाफ षड्यंत्र रची गई उसमें अंबाला का काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान आता है। 1855 में मुंबई में इंडियन नेशनल कांग्रेस की नींव रखने वाले मुख्य हस्तियों में अंबाला के मुरलीधरन भी थे। यानी देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण बात आ गई कि 1855 में जो है कांग्रेस की स्थापना हुई थी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना हुआ था, और नेशनल इंडियन का जो कांग्रेस की स्थापना हुआ था उसके मुख्य हस्ती यानी मुख्य पर्सन अंबाला के रहने वाले थे मुरलीधर। तो ये भी इसके लिए भी महत्वपूर्ण यहाँ पर बन जाता है। अंबाला के लोगों ने जो है सविनय अवज्ञा लहर में गांधी जी के भरपूर सहयोग किया था, इसलिए भी ये महत्वपूर्ण शहर बन जाता है, क्योंकि जब अवज्ञा सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाई गई थी महात्मा गांधी के द्वारा, तो यहाँ के लोगों ने भरपूर जो है महात्मा गांधी के सहयोग दिया, क्योंकि सहयोग से ही आंदोलन आगे बढ़ता है, तो आप जानते ही हो। उन्होंने विदेशी कपड़ा न बेचने की प्रतिज्ञा की वह और जो है एसोसिएशन के खादी कपड़े पहनने का प्रस्ताव पारित किया गया। औरतों ने भी पीछे न रहते हुए 26 अप्रैल 1920 को अंबाला की अनाज मंडी में नमक बनाया। अब देखिए ये भी महत्वपूर्ण बात है कि 26 अप्रैल 1920 के अंबाला की अनाज मंडी में नमक बनाया और नवंबर उन्नीस सौ उनचास को गांधी जी को हथियारों नाथूराम गोडसे के अंबाला केंद्र जेल में फांसी दे दी गई। और इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि गांधी जी के हथियार जो हत्यारा था, हत्या करने वाला था, यानी नाथूराम गोडसे, उसको भी अंबाला में ही फांसी दे दी गई। तो इसीलिए भी ये अंबाला काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत जो टॉपिक था काफ़ी महत्वपूर्ण था। आगे का टॉपिक और भी महत्वपूर्ण है जिसमें हम सारे जो है मैप वर्क के अंतर्गत कार्य करेंगे। तो यहाँ पर हर एक क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बन जाता है। कई बार आपको एग्जाम में जो दो मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं इनमें से भी पूछे जाते हैं, तो इसको आपको हर एक जो है स्थान के बारे में नॉलेज होना चाहिए, जो आपके लिए महत्वपूर्ण बना देता है। आपको हर एक वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना है, समझना है, पढ़ना है, जो आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। और एक और चीज़ महत्वपूर्ण है जो आपके लिए ज़रूरी है कि शेयर is care. तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें, जिससे दूसरे बच्चे तक पहुंच सके या दूसरे बच्चे भी इसका फ़ायदा उठा सकें। क्योंकि बच्चे मुझे यही बात कहते हैं कि आपके चैनल के बारे में मुझे पता नहीं था। दोस्तों क्या पता आपके माध्यम से चैनल उनको भी प्राप्त हो जाए और वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। तो शेयर करने में कभी भी हिच-, हिचकिए नहीं, क्योंकि मैं आपके लिए कभी हिचकता नहीं हूँ, हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ ले-, लेके आता रहता हूँ। और आपको तो पता ही है कि Tripan study centre छवीं कक्षा से लेके एमए तक के बच्चों के लिए महत्वपूर्ण है। सारे वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाते हैं बहुत ही आसानी से, तो और भी महत्वपूर्ण बन जाता है। इसलिए शेयर is care, share जरूर कीजिए। पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो, समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है और चाहते हो कि और भी वीडियो आपको इसी प्रकार प्राप्त होता रहे, दोस्तों सोचना नहीं है, चैनल को अभी सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव करना है।